जाया श्रिक्रसना, आज हम कहानी चुनेंगे सपनों की उरान. इस कहानी में हम एक छोटे से गाउव की बच्ची की कहानी सुनते हैं, जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए कठिनायों का सामना करती है. एक छोटे से गाव में रधा नाम की एक बच्ची रहती थी वह बहुत ही समवेधन शील और सपनों की दुनिया में खोई रहने वाली थी राधा के दिल में एक सपना था कि वह एक दिन अपने गाव को उचायों तक ले जाएगी और उसे खुशाली और सम्मान की उचायां प्राप्त होंगी राधा के पास गरीबी के कारण कई कठे नायां थी उसके परिवार को रोजगार की कमी थी और उन्हें बुनियादी आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए संगर्ष करना पड़ता था लेकिन राधा नहीं हारी वह हमेशा अपने सपनों के पीछे लगी रहती थी उसका पहला कदम उसने शिक्षा में आगे बढ़ा कर उठाया गाउव में उसकी स्कूल नहीं था लेकिन उसने खुद को पड़ाई के लिए समर्पित कर दिया वह दूसरे गाउव जाती और पड़ाई के लिए पूरी मेहनत करती संघर्ष और कठिनाईयों के बावजूद वह अपने लक्ष की और बढ़ रही थी राधा की दृर्ता और मेहनत ने उसे सफलता की और ले जाया उसने अपनी पड़ाई पूरी की और उच्छ शिक्षा हासिल की जब वह वापस अपने गाउव लोटी तो उसने गाउव के लिए प्राइवेट स्कूल शुरू किया वह हर बच्चे को शिक्षित करना चाहती थी उसका पढ़ाने का तरीका बेहत अनोखा था जिसके कारण वहां के बच्चे बुद्धिमान बननने लगे राधा के संघर्ष और प्रगती की कथा गाउव के लोगों को प्रेलित करने लगी वह उनकी आदर्ष बन गई और उन्होंने भी अपने सपनों की पुर्ती के लिए मेहनत करना शुरू कर दिया इस तरह राधा ने अपने गाउव को उच्चायों तक ले जाने में सहायता की और लोगों को सामरिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से सशक बनाया ये कहानी हमें सिखाती है कि हमें अपने सपनों के पीछी द्रिर्ता से खड़े होना चाहिए कठिनायों के बावजूद हमें अपनी मेहनत और समर्पन बनाये रखने की आवश्यक्ता होती है जब हम अपने सपनों के प्रती विश्वास रखते हैं और मेहनत करते हैं तो हम आपातकाल में भी सफलता की ओर बढ़ सकते हैं जै श्री कृष्ण विडियो लाइक करे और चैनल सब्सक्राइब करे धन्यवाद